जैसे अभी हमने क्रूसिबल को गर्म करना शुरू कर दिया, यानी हम यह प्रक्रिया क्रूसिबल के बाहर कांस्टेंट के लिए कर रहे हैं। क्रूसिबल में <clears throat> कोई यदि वाष्पित अशुद्धि है तो वो गर्म करने से दूर हो जाएगी। इसे हम हमारा पीपीटी व क्रूसिबल का वेट तोलने में कोई त्रुटि नहीं है, इसीलिए हम ये प्रोसेस करते हैं। इसके लिए हम क्रूसिबल को दो से तीन बार यह रिपीट करके उसका भार तोलते हैं ताकि उसका भार कांस्टेंट आ जाए। यह हमारा डेसिकेटर है, इसमें नीचे डेसिकेट भरा होता है जो कि जल शोषने का कार्य करता है, यानी यह नमी मुक्त वातावरण प्रोवाइड करवाता है। जैसे ही हम क्रूसिबल को यहाँ गर्म करें हैं तो दो तीन मिनट बाहर वायुमंडल में ठंडा करेंगे, उसके बाद हम उसको ठंडा होने के लिए इस डेसिकेटर के अंदर रख देंगे लगभग दस से पंद्रह मिनट तक, और जो कि ठंडा करने की प्रक्रिया है। इससे पहले हमने ऑलरेडी क्रूसिबल का दो से तीन बार वेट तोल लिया है, तो ये तीसरी बार है। पहले जब हमने वेट तोला तो हमारा वेट लगभग कांस्टेंट आने के कगार पर था, तो अब ये थर्ड बार हम करेंगे तो हमारा वेट कांस्टेंट आ जाएगा। माई सेल्फ सुरेंद्र खिलेरी, आप हमारे चैनल को सपोर्ट करें ताकि मैं भविष्य में आपको इस प्रकार की और बेटर सेवाएँ प्रोवाइड करवा सकूँ। जैसे कुर्सी डेसिकेटर को खोलने का यह तरीका रहना चाहिए, यानी हम ढक्कन को स्लिप करके खोलते हैं। इससे पहले हमने दो तीन मिनट इसको वायुमंडल में ठंडा किया था, उसके बाद डेसिकेटर में लगभग दस से पंद्रह मिनट तक ठंडा किया। इसके बाद यहाँ हम वेट करने के लिए लाए तो हमारा वेट आ रहा है उन्नीस पॉइंट वन वन फोर ग्राम, यानी ये हमारा थर्ड टाइम वेट है और ये हमारा वेट कांस्टेंट है। तो अब हम और इसका वेट नहीं तोलने की जरूरत, अब हम शुरू करेंगे हमारे Practical को। दोस्तों आप अपनी Lab में रेगुलर जाए, अच्छी मेहनत करें, अपने कार्य को एंजॉय करें ताकि आप एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर कर सके, आप अपनी मेहनत से संतुष्ट हो सके और आप अपने जीवन का आनंद ले सके। जैसे अगेन हम वापस ले जाएंगे तो हमारे क्रूसिबल को डेसिकेटर के अंदर रख कर ही ले जाएंगे। जैसे अभी हमने Practical स्टार्ट कर दिया, जैसा कि हम जानते हैं इसमें, इसके लिए मैंने एक और वीडियो बनाया है, उस वीडियो को भी आप, जैसा कि हम जानते हैं कि इसमें हम 25 एम एल barium chloride लेते हैं और पिचहत्तर एम एल डिस्टिल वाटर, उसमें एक से दो एम एल एच सी एल डालकर सॉल्यूशन तैयार करते हैं। उसमें हम उसको गर्म कर उसमें सल्फ्यूरिक अम्ल को गर्म करते हुए डालते हैं। जैसे यहाँ पर अभी हम जल का मापन कर रहे हैं, तो ये प्रोसेस रहेगी। इसके लिए मैंने एक और वीडियो बनाया है जिसकी लिंक मैं नीचे आपको प्रोवाइड करवा दूंगा यदि टाइम मिलेगा तो, और जिसमें इसकी कैलकुलेशन और फाइल वर्क किया हुआ है। जैसे पिचहत्तर एम एल पूरा हमने वाटर ले लिया। अब जैसे यहाँ पर हमने ये मिक्स कर दिया, पिचहत्तर एम एल वाटर और barium chloride को अब हम इसमें एच सी एल मिलाएंगे, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। यहाँ पर हम फाइव एम एल लेंगे क्योंकि हमारे पास कम से कम मेजर करने के लिए फाइव एम एल ही है। यदि हम एच सी एल ज़्यादा ले लेते हैं तो ये हमारे अंतिम में जब हम तत्वों का परीक्षण करते हैं तो उस समय बाधा उत्पन्न करता है। उसके बाद जैसे इसको इस प्रकार से हम गर्म करेंगे और एक अन्य प्रकनली में सल्फ्यूरिक एसिड लेकर उसको भी गर्म करके इसमें मिलाना है। जैसे यहाँ पर हमने लगभग ten M L sulphuric acid ले लिया। इसको लगभग हम आ, उबलने तक या आप कह सकते हो पर्याप्त गर्म करते हैं। पर्याप्त गर्म कर लिया, इसको जैसे यहाँ पर रख दिया। अब अन्य परख नली में लगभग टेन एम एल सल्फ्यूरिक एसिड लेकर उसको भी हम गर्म करेंगे। जैसे यहाँ पर हमने ये सल्फ्यूरिक एसिड ले लिया और इसको हम गर्म कर रहे हैं। अब दोनों को नेक्स्ट स्टेप में हम मिलाएंगे हिलाते हुए। जो पहले वाला बीकर है उसको, उसमें सल्फ्यूरिक एसिड यानी बीकर में इस परखनली से हिलाते हुए सल्फ्यूरिक एसिड को मिलाना। जैसे यहाँ पर हम कांच की रोड से हिलाते हुए मिला रहे हैं। दोस्तों जितनी बार आप Practical की अच्छी प्रैक्टिस करेंगे तो उतना ही आपका Practical परफेक्ट होगा। Practical Lab में जाने से पहले एक बार हमें Practical के बारे में पढ़कर जरूर जाना चाहिए। माई सेल्फ सुरेंद्र खिलारिया। जैसे हमारी ये वाइट पीपीटी आ रही है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। अब जैसे ही हमारा पूर्ण अवक्षेपण हो जाएगा तो हम इसका पूर्ण अवक्षेपण टेस्ट करेंगे, यानी इसको थोड़े समय रखने के बाद हम थोड़ा सा सल्फ्यूरिक एसिड और डालेंगे डालेंगे कि देखेंगे कि इसका पीपीटी और आ रहा है या नहीं आ रहा है। अब इसके अवक्षेपण के पाचन के लिए हम इसको आधा घंटा तक गर्म करते हैं। जैसे हमने ग्यारह बजकर सोलह एम पर शुरू किया है, इसको आधा घंटा तक हम गर्म करेंगे, जिसे अवक्षेपण के पाचन की क्रिया कहते हैं। यानी इसमें हम सह सह अवक्षेपण को कम कर देते हैं। इसको इस प्रकार से ढक्कन लगाकर आपको गर्म करना है। अब इसको हम फिल्टर पेपर यानी वाटमैन 42 फिल्टर पेपर के द्वारा इस प्रकार से छानने के छानने की प्रक्रिया, जैसा कि हम स्पष्ट जानते हैं कि पहले जो ऊपर आया हुआ द्रव है उसको छानते हैं, यानी पीपीटी को पहले नीचे तली में रहने देते हैं। इस प्रकार से छानते हैं कि पीपीटी नहीं आए, केवल हमारा द्रव ही आए। यह प्रोसेस दो से तीन बार करते हैं, यानी एक बार द्रव छानने के बाद अगेन हम पीपीटी में थोड़ा सा गर्म जल डालेंगे, हिलाएंगे, उसको नीचे बैठने देंगे और फिर उस द्रव्य को छान लेंगे। जैसे हम यहाँ पर वाटर को गर्म कर रहे हैं, जिसे हम द्रव्य का सॉरी, जिसे हम पीपीटी का धावन कहते हैं। धावन क्यों करते हैं? ताकि पीपीटी के अंदर यदि कोई अशुद्धि है जैसे क्लोराइड आयन, सल्फेट आयन, तो वो सारे जल में विलय होकर हमारे पीपीटी से बाहर चले जाए, यानी हमारे पास केवल शुद्ध पीपीटी ही बचे। जैसे ये गर्म जल डाला, अब इसको थोड़ा सा हिलाना है और द्रव्य को छाना। ये तीन प्रक्रिया तीन से चार बार होने के बाद उसके बाद हम संपूर्ण पीपीटी को ही इस वाटमैन फिल्टर पेपर पर ट्रांसफ़र कर देते हैं। और ट्रांसफ़र करने के बाद हम वहीं जैसे ही फिल्टर पेपर पर हमारा पीपीटी है तो वहीं पर भी हम एक, एक से दो बार गर्म जल डालते हैं और वहीं पर भी हम उसका जो नीचे हमारा छनित्र आता है उसको फेंक देते हैं। और जैसे ही थर्ड टाइम होगा वहाँ पर तो हम जो नीचे संनित्र आएगा उसके दो भाग कर देंगे, एक भाग में सल्फेट आयन का टेस्ट करेंगे और दूसरे में क्लोराइड आयन का टेस्ट। यदि ये हमारे टेस्ट सफल हो जाते हैं तो हम आगे की प्रक्रिया जारी करेंगे। इस प्रकार से ये हमारा पीपीटी का प्रोसेस पूरा हो जाएगा। पीपीटी का प्रोसेस पूरा होने के बाद हम पीपीटी को आ, सुखाने के लिए रख देते हैं, यानी या तो आप माइक्रोवेव में सुखा सकते हो या माइक्रोवेव यदि आपके लिए में उपस्थित नहीं है और आपके पास पर्याप्त टाइम है तो आप इसको छोड़कर भी जा सकते हो, यानी एक दिन आप रखे गए दूसरे दिन आकर आप है जो इसका वेट कर सकते हो। वैसे इसमें पीपीटी बनाना ही विशेष महत्वपूर्ण बात नहीं, इसका वेट करना भी महत्वपूर्ण बात है। वेट करने से पहले आपको जो क्रूसिबल का वेस्ट कांस्टेंट किया हुआ था उसको लिख लेना चाहिए कहीं पर, और क्रूसिबल को हम वापस डेसिकेटर में ही रखते हैं। उसके बाद जैसे हम वाटमैन फिल्टर पेपर को जलाते हैं, जलाने के बाद जो आ, हमारा केवल पीपीटी शेष रहता है क्रूसिबल में, उसके साथ और अगेन वेट कांस्टेंट करते हैं। फिर उसमें से जो पहले हमने वेस्ट कांस्टेंट किया था क्रूसिबल का उसको माइनस कर देते हैं। जो हमारा रिजल्ट आता है वो किसका होता है, हमारे पीपीटी का वेट होता है। आ, दोस्तों आप जितना हो सके उतना इस कॉलेज लाइफ को अपने कार्य के प्रति समर्पित करने का कोशिश करें। जैसे अभी हम यह टेस्ट कर रहे हैं barium chloride यानी यह सल्फेट आयन के लिए टेस्ट होगा। कॉलेज लाइफ वो समय है जिस पे हम अपना चाहे उतना विकास कर सकते हैं। यहाँ पर हमें एक स्वतंत्र ज़िंदगी मिलती है, यानी यहाँ पर हमारे द्वारा लिया गया प्रत्येक डिसीजन हमारे भविष्य को निर्धारित करता है। तो इस समय आप विशेष रूप से अपने लाइफ का वैल्यू दें। जैसे हमारे यहाँ सल्फेट का टेस्ट सफल हो गया है, अब हम करेंगे क्लोराइड आयन का टेस्ट जिसमें सिल्वर नाइट्रेट हम यूज़ लेते हैं। तो सिल्वर नाइट्रेट हम इसमें डालेंगे तो जैसे वाइट यदि पीपीटी नीचे आ जाती है, इसका मतलब हमारा ये सिल्वर नाइट्रेट का परीक्षण असफल हो जाता है। और सिल्वर नाइट्रेट का परीक्षण यदि असफल हो जाता है, इसका साफ साफ मतलब जाएगा कि यहाँ पर अभी हमारा आ, अभी क्लोराइड आयन उपस्थित है तो इसके लिए हम अगेन इसको एक दो बार और धोएँगे। यदि उसके बाद भी आता है तो हमने आपको गलती लगे तो वो मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करें ताकि मैं भविष्य में नेक्स्ट टाइम इसको इम्प्रूव कर सकूँ। माई सेल्फ सुरेंद्र खिलेरी, आप हमारे चैनल को सपोर्ट करें ताकि मैं भविष्य में आपको इस प्रकार के और बेटर सेवाएं प्रोवाइड करा सकूँ। अब ये टेस्ट संपूर्ण होने के बाद हमने पीपीटी को इस पर ले लिया। इसके लिए यदि मैंने और वीडियो।